नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है एक बार फिर से नए वीडियो में। और आज इस वीडियो में बात करेंगे महिलाओं के लिए खास तौर पर सरकार की तरफ से बड़ा तोहफा, यानी 75 लाख महिलाओं को अब फ्री में गैस कनेक्शन दिया जाएगा। सब्सिडी के तौर पर तीन सौ रुपये और फ्री में चूल्हा और सिलेंडर प्रोवाइड कराएगी सरकार। साथ ही साथ मात्र चार सौ पचास रुपये में आप सिलेंडर को आप रिफिल करवा सकती हैं। ऐसे में यह योजना महिलाओं के लिए शुरू की गई है। इसमें क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कैसे आप इसका आवेदन कर सकते हैं और कहां से इसका आप आवेदन कर इसका लाभ भी ले सकते हैं, पूरी डिटेल में आज इस वीडियो में समझने वाले हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा आपके मन में कोई प्रश्न आए तो कमेंट जरूर करिएगा। साथ ही साथ लास्ट में एक सूचना के बारे में बात करेंगे जो वीडियो के एंड में बात करेंगे। तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना एक ऐतिहासिक कदम है जो महिलाओं के लिए शुरू किया गया है। यह योजना साल 2016 में संचालित की गई थी। अब तक यहां पर करोड़ों लाखों महिलाओं को इसका कनेक्शन दिया जा चुका है, यानी फ्री में गैस कनेक्शन आपको प्रोवाइड कराया रह-, जा रहे हैं, जिसमें सरकार की तरफ से अभी तक 10 करोड़ से ज़्यादा महिलाओं को इस योजना का लाभ मिल चुका है। इसका मुख्य उद्देश्य है ऐसी महिलाओं की मदद करना जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, गरीबी रेखा के नीचे अपना जीवन यापन कर रही हैं। इस वर्ष सरकार ने फिर से इस योजना के लाभार्थियों को एक बार फिर से मौका दिया है। अब 75 लाख महिलाओं को यहाँ पर फ्री में कनेक्शन दिया जाएगा। तो देश भर की उन महिलाओं के लिए जो अपनी आय के कारण गैस कनेक्शन नहीं खरीद पा रही हैं, जो रसोई में काम करते करके यहाँ पे धुआं से साथ विभिन्न परेशानियाँ और बीमारियों के साथ अपना जीवन यापन कर रही हैं, उनके लिए सरकार की तरफ से यानी केंद्र सरकार की तरफ से पीएम उज्ज्वला योजना को लागू करके एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है। यह योजना शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों की सभी महिलाओं के लिए गैस कनेक्शन की सुविधा प्रोवाइड कर रही है। अब सरकार की तरफ से कैंप लगाकर भी इस योजना का लाभ महिलाओं को दिया जा रहा है। घर घर जाकर इसकी सूचना भी दी जा रही है। ऐसे में जिन महिलाओं ने अभी तक इसका आवेदन नहीं किया है उसका आवेदन कर सकती हैं, अपने गैस एजेंसी में संपर्क कर सकती हैं। साथ ही साथ इसका आवेदन आप अपने नज़दीकी गैस एजेंसी के अलावा आप सीएससी सेंटर से भी कर सकते हैं इसका आवेदन। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत निःशुल्क गैस कनेक्शन प्राप्त करने के साथ साथ सब्सिडी सुविधा भी उपलब्ध कराई जा रही है। इस योजना के अंतर्गत जब आप अपना सिलेंडर भरवाते हैं तो आपको यहाँ पे तीन सौ रुपये तक की सब्सिडी प्रदान की जाएगी। सरकार की तरफ से अब सब्सिडी आपको 2025 तक दी जाएगी, जिसमें यहाँ पर महिलाओं को मात्र चार सौ पचास रुपये में यहाँ पे सिलेंडर रिफिल करवाने पर सरकार की तरफ से यह आर्थिक सहायता प्रदान की जा रही है। लाभार्थियों को यह सब्सिडी उनकी गैस सिलेंडर बुक करने पर आपके खाते में सीधे स्थानांतरित कर दी जाएगी। यानी अगर बात की जाए तो आपका बैंक अकाउंट जो कि केवाईसी कंप्लीट होना चाहिए। सरकार की तरफ से अगर बात की जाए तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत आपको 12 सिलेंडर प्रोवाइड कराए जाएंगे, यानी साल में आपको 12 सिलेंडर देगी सरकार। अगर एक वर्ष के भीतर सभी सिलेंडर आप भर लेते हैं, ख़त्म कर देते हैं, तो इस दौरान आपको सब्सिडी नहीं दी जाएगी। अगर आपका 12 सिलेंडर पूरा होता है और 12 सिलेंडर की आपकी सब्सिडी आपके खाते में दी जाएगी और मात्र 450 रुपये में आप अपना सिलेंडर रिफिल करवा सकते हैं। जिन महिलाओं ने अभी तक कनेक्शन नहीं लिया है वो अपने नज़दीकी गैस एजेंसी में संपर्क भी कर सकती हैं। ऐसे में आप अपने आसपास में सीएससी सेंटर या कैंप में जाकर भी इसका आवेदन कर सकती हैं। आपको यहाँ पे सरकार तरफ से फ्री में चूल्हा और आपको सिलेंडर प्रोवाइड कराया जाएगा। साल में आपको 12 सिलेंडर सरकार की तरफ से दिए जाएंगे। इसी कड़ी में बात करूँ तो आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जब आप इसका आवेदन करने जा रही हों और इस आवेदन करते वक्त ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। पहला तो है आपके पास राशन कार्ड होना चाहिए, परिवार पहचान पत्र होना चाहिए, यानी आपके पास बात की जाए तो आय प्रमाण पत्र भी होना चाहिए, बैंक खाता भी होना चाहिए, निवास प्रमाण पत्र और मोबाइल नंबर और पासपोर्ट साइज का फोटो। अगर यह डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं तो आप इसका आवेदन कर सकती हैं। मुख्यतः इसमें राशन कार्ड और परि-, आधार कार्ड, साथ ही साथ आपके पास बैंक अकाउंट और फोटो, ये डॉक्यूमेंट्स है और आय जाति निवास प्रमाण पत्र है तो आप इसका आवेदन कर सकती हैं। आपको सरकार की तरफ से यह सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है जिससे आप धुआं मुक्त होकर खाना बना सकें, अपने परिवार, अपने खुद की स्वास्थ्य की सुरक्षा कर सकें। तो सरकार की तरफ से अब आपको 75 लाख महिलाओं को इस योजना से जोड़ा जा रहा है, जिसमें आपको सिलेंडर फ्री में प्रोवाइड कराए जाएंगे और साथ ही साथ सब्सिडी भी आपके खाते में भेजी जाएगी। तो ये डॉक्यूमेंट्स तैयार करके आप इसका आवेदन कर सकती हैं और इसका लाभ भी ले सकती हैं। ऐसी महिलाएं जिन्होंने अभी तक इसका आवेदन नहीं किया है, ये ज़रूर करें ताकि आपको इस योजना का लाभ मिल सके। साथ ही साथ हम सूचना की बात करते हैं तो सूचना क्या है? सूचना ये है कि खेतों से संबंधित, क्षेत्रफल से संबंधित बहुत सारी चीज़ें हमने आपको वीडियो प्रोवाइड किया है। वर्गाकार, त्रिभुजाकार, समलंब चतुर्भुज के आकार का कोई खेत है, उसका क्षेत्रफल आप कैसे निकालें, उसका बंटवारा कैसे करें, इसके लिए मैंने दो चैनल के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, वहां से आप विजिट कर सकते हैं या इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वहां से भी आप देख सकते हैं, जिसमें मैंने पूरी डिटेल से आपको सारी चीज़ें समझाई हैं। और आपका कोई कमेंट आता है तो उस पर भी मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करता हूं, इसलिए दोनों चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही कोई प्रश्न है तो कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।